फटा देखिए फटा फट खबरे डाउन्लोड कीजिए ता क्या है हिंदुस्तान की समुद्री सीमा का सबसे बड़ा रक्षक देश का पहला जिसके पहरे में सालो साल महफूज रहेगा देश आज से विकरान ने एक बार फिर समाल ली है नौसेरा की कमान विकरान के जंगी बेड़े में सामिल होने के साथ इस अमंदर में ना सिर भारत की ताकत में इजापा हुआ है बलकि दुनिया के उन 5-7 साली देशों की फहरिस्त में भारत सुमार हो गया है जो 40,000 टन का एरक्राफ्ट केरियर बनाने की छमता रखते हैं अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और इंग्लेंड के बाद अब भारत ने ये कमाल कर दिखाया विसु की पाँचवी बड़ी नोसेना, भारती नोसेना की ताकत विक्रांद के आने से कई गुना बढ़ गई है विक्रांद की ताकत को जानने के बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि आखिर क्यों इसे हिंद माज सागर के लिए गेम चिंजर माना जा रहा जंग के मैदान में गेम चिंजर विक्रांद, इस युद्ध पोर्थ पर 17709 सैनिक तैनाद किये जा सकते हैं, विक्रांद पर 1730 वाइटर एरक्राफ तैनाद किये जा सकते हैं, इसमें से 20 लड़ाकु इमान और 10 हेलिकॉप्टर होंगे, इस पर मिक 29 के और दूसरे हल के से आसानी से उड़ान भर सकते हैं, रोमियो हेलिकॉप्टर की तैनादी भी विक्रांद पर की जा सकती हैं, दस कामोव 31 या वेस्ट लेंड सी किंग हेलिकॉप्टर भी तैनाद किये जा सकते हैं, विक्रांद की सामान स्पीड 28 नॉट्स यानि 33 किलोमीटर प्रतिगंटा है और इसके अधिक्तम स्पीड 28 नॉट्स तक है यानि करीब 51 किलोमीटर प्रतिगंटा, ये एक बार में 7500 नॉटिकल मील यानि 13000 किलोमीटर से भी ज़्यादा दूरी तैगर सकता है, यानि एक बार इसने भारत से कूच किया तो प्राजील तक महो सकता है, इस पर तैनाद फ को रखने की छमता और उतना ही ताकतवर युद्धुपोत, विक्रांद इस लिहाद से भी देश का सबसे बड़ा युद्धुपोत है, विक्रांद की विसालता का अंदाजा इसी से लगाए जाए सकता है, ये अपने आप में एक तेरता हुआ, गाव है, विक्रांद का टाकतवर टार्वाइन लगे हुए है, जो इसे एक लाग दस अजार हर्स पौर की ताकत देते हैं, इस्वद ऐसी एरक्राफ्ट केरियर में करीब धाई हजार किलोमीटर लंबी इलेक्ट्रिक केबिल लगी है, यानि अगर इसमें लगी केबिल को बिछाय जाए तो वो कोच ची से दिल्ली तक पहुँच सकती है, गर्व की बात ये बिये करीब 23,000 करोड की लागत से बने विक्रान का हर इससा भारत में ही बनाया गया है, हिंदोस्तान तीन तरफ से समंदर से घीरा है, लिहाजा दुस्मनों से खत्रा भी तीन तरफ से बना रहता है, अभी तक किसी दुस्मन के बस की बात नहीं, व्यूरो रिपोर्ट भारत तक